Welcome back to Dhananjay IAS Academy. Hope you all are doing well and studying hard. So today is 20th of February. Start करते हैं अभी तक के जितने भी करंट डेवलपमेंट्स हुए हैं जो आपके आने वाले exam के लिए इंपॉर्टेंट होंगे उसके एनालिसिस और डिस्कशन के साथ। सो, सबसे पहला क्वेश्चन ऑलरेडी डिस्कस्ड है, बैप्स टेम्पल क्या पढ़ाया था हमने? अबू धाबी की पहली टेम्पल है। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर गए थे इनॉग्रेशन के लिए वहाँ पे। तो इस टेम्पल में सात शिखर हैं, वो शिखर किस चीज़ का प्रतीक है, किस चीज़ को सिंबलाइज करते हैं, ये आपका क्वेश्चन है, आप मुझे आंसर बताओ किस चीज़ के प्रतीक है बैप्स टेम्पल के जो सात शिखर हैं। हमने पढ़ा था बैप्स टेम्पल के बारे में, क्या पढ़ा था? जो इनके फाउंडर हैं वो इन्होंने फाउंड किया था 1907 में, क्या नाम था? शास्त्री जी महाराज। इस संस्था को बोचन सनवासी अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण जी संस्था किसके द्वारा ये फाउंड की गई थी? शास्त्री जी महाराज। कब? 1907। चलो ठीक है, ये बहुत मतलब मान के चलो पूछेंगे ये, ठीक है। तो सात शिखर किसका प्रतीक है, किसको सिंबलाइज करता है? सेवन इमिराट्स ऑफ यूएई, संयुक्त अरब अमीरात के साथ जो अमीरात है उसको सिग्निफाई करता है, ठीक है। यूएई में हुआ है ये टेम्पल। यूएई में एक और घटना हुई थी दुबई में, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट कहाँ हुई थी? दुबई में हुई थी। क्या था थीम आप बताइए, हमने बढ़ा रखा है इसको, शेपिंग फ्यूचर गवर्नमेंट, ठीक है। तो ये याद रखना है, ये हुई सारी बात। अब वापस आते हैं जो मैंने बोला इंडिया यूएई के बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट पे। सी अभी गए हैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर वहाँ पे, ऑब्वियसली ऑफिशियल विजिट पे गए हैं, कुछ ना कुछ तो काम की बात करेंगे ना, बिल्कुल करेंगे। तो लास्ट ईयर 2022 में हमने यूएई के साथ सेपा ज्वाइन कर रखा है, कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप एग्रीमेंट, ठीक है। और ये यूएई इंडिया का एकमात्र ऐसा कंट्री है जिसके साथ हमने इस तरह की एग्रीमेंट साइन की हुई है ना। यूएई हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्यों इंपॉर्टेंट होता है? तो ये हमारा largest, third largest trading partner है। रेमिटांसेस के मामले में आप जान रहे हैं कि सबसे ज़्यादा रेमिटांसेस इंडिया में यूएई से आते हैं। उसके अलावा जो एफडीआई है फोर्थ नंबर पे है, और ये सेकेंड लार्जेस्ट हमारे लिए एक्सपोर्ट डेस्टिनेशन है, मतलब यूएई में हम दूसरा सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट भेजते हैं। ये आर्टिकल आया हुआ था एडिटोरियल सेक्शन में, बहुत ही बढ़िया आर्टिकल था, बहुत ही बढ़िया एडिटोरियल था। हर एक चीज़ का इसमें डिस्कशन कर रखा है कि वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट से लेके जो भारत मार्ट खुल रहा है, फिर टेम्पल है, और जो जो बायलैटरल ट्रेड या उसके अलावा जो जो हमने एग्रीमेंट्स वगैरह साइन किए हैं, हालांकि हम उसे डिस्कशन करेंगे यहाँ पे अभी, बट हर एक चीज़ मेंशन कर रखा है, तो मैं कहूँगी कि आप जाके इसको एक बार ज़रूर पढ़ना, ठीक है। चलो, तो क्या क्या था एग्रीमेंट क्या क्या साइन किया, एट पैक्ट साइन किया है हमने। हाईलाइट्स क्या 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 है, सबसे पहले तो हमने बात किया कि हम अपने इंडिया के यूपीआई को लिंक करेंगे दुबई के जयवान से, मतलब वहाँ का वो डेबिट कार्ड है, ताकि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म मतलब जो रुपे सिस्टम है वो दुबई में भी बहुत ईजिली चल जाए। फिर बायलैटरल ट्रेड एग्रीमेंट पे साइन हुआ, चलो ठीक है। उसके बाद फिर आईमैक पढ़ा रखा है, आईमैक क्या था, जी ट्वेंटी पे हमने इसको लॉन्च किया था, India Middle East economic corridor. हम इंडिया से कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाएंगे यूएई के थ्रू यूरोपियन कंट्रीज़ में, ठीक है। फिर एनर्जी कॉपरेशन तो करेंगे ही यार, यूएई है मिडिल ईस्ट में है तो क्यों नहीं करेंगे। देखो क्या था, मैंने बताया था आपको आईमैक के बारे में। सी तो यहाँ पे है हमारा इंडिया, सी ये है इंडिया, ओके। इंडिया के मुंबई पोर्ट से हम अबू धाबी में कनेक्ट करेंगे और फिर सऊदी अरब रियाद होते हुए इसराइल से होते हुए ग्रीस तक जाएंगे। ये था आईमैक कॉरिडोर। तो इस पे भी हमने बात की। अभी हालांकि ये हॉल्ट पे है क्योंकि इस आईमैक में एक पोर्ट इसराइल के थ्रू भी जाता है और इसराइल अभी अपने ही कॉन्फ्लिक्ट में चल रहा है, तो हालांकि इस पे भी बात हुई थी, ठीक है। उसके बाद फिर कल्चरल कोऑपरेशन पे बात हुई थी, कल्चरल कोऑपरेशन मंदिर उसके तहत बना। उसके अलावा हमने और क्या क्या किया है, मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स लोथल गुजरात में ये हम बनवा रहे हैं। उसके बाद फिर दोनों ही कंट्री जो भी हमारा हिस्टोरिकल कल्चरल जो भी हमारे पास है धरोहर है उसको आर्काइव करेंगे, इस पे भी बात हुई थी, ठीक है। चलो तो यही हुआ था, मेन हो गया, मतलब यही था टोटल। हाँ, उसके बाद फिर पोर्ट का भी हम आपस में डेवलपमेंट देंगे। भारत माता का फाउंडेशन स्टोन रखा था हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर में। यूएई का लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए। तो ये पूरा समरी था जो भी आया था कल आर्टिकल में, और उससे रिलेटेड क्वेश्चन भी हमने कर लिया, बस डन। चलो आधार कार्ड पीछा नहीं छोड़ने वाली, आधार कार्ड कभी ना कभी कुछ ना कुछ नया आ ही जाता है। अभी हाल ही में इस पर एक बोला है यूआईडीआई ने कि ये जो आधार कार्ड है ये आपका ना आ, मतलब चाइल्ड सर्टि आपका बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है, ये आपका एज नहीं बताता है, ये आपका एज सर्टिफिकेट नहीं है, ठीक है। तो उससे रिलेटेड क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन डील कर लेते हैं फिर जाते हैं कि क्या बात है। सो, आधार कार्ड को क्या हम प्रूफ ऑफ सिटीजनशिप को, मतलब आधार कार्ड को इसका प्रूफ मान सकते हैं? आधार कार्ड को क्या हम ऐसा डॉक्यूमेंट मान सकते हैं जो ये हमें प्रूफ दे कि हम इंडियन हैं? ये आपका क्वेश्चन है, आप बताइए, मैं नहीं बताऊंगी अभी। और उसके अलावा क्या आधार कार्ड जो है कभी भी डीएक्टिवेट नहीं किया जा सकता या फिर उसको सुधारा नहीं जा सकता अगर कुछ गलती हो जाती है तो? बताइए। एक बार जारी होने के बाद आधार नंबर को जारीकर्ता पदाधिकारी द्वारा निष्क्रिय या छोड़ा नहीं जा सकता, क्या ये स्टेटमेंट सही है कि गलत है? यार सोचो कितना बार होता है कि हम एड्रेस चेंज करते हैं तो हम जाते हैं आधार कार्ड वालों के पास, सर्विस सेंटर पे जाते हैं और बोलते हैं कि भैया हमारा एड्रेस चेंज हो गया, आप प्लीज़ चेंज कर दो, ठीक, मतलब उम्मीद तो करवा रहे हैं ना हम। कभी कभी टेम्पोररीली डीएक्टिवेट भी हो जाता है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। हमसे क्या पूछ रहा है, करेक्ट पूछ रहा है, तो ये तो स्टेटमेंट गलत है, तो टू नहीं होगा।
सिटीजनशिप का प्रूफ मतलब कि आधार कार्ड को हम सिटीजनशिप का प्रूफ मान सकते हैं? सोच के देखो एक बार। नहीं, नहीं मानते हैं। हमारा सिटीजनशिप का प्रूफ होगा पासपोर्ट या फिर वोटर आईडी, आधार कार्ड नहीं है यार। आधार कार्ड तो बस एक आइडेंटिटी प्रूफ है, तो ये भी नहीं है। तो ना ही एक सही है और ना ही दो सही है। न्यूज़ में क्यों था जो मैंने बताया वही बात सेंटर ने क्लियरफाई किया है कि जो आधार कार्ड है ये आपका प्रूफ नहीं देता, आपका एज नहीं बताता, ये मात्र बस एक डॉक्यूमेंट है। तो बर्थ डेट का प्रूफ नहीं है। बर्थ डेट का प्रूफ क्या है? टेंथ का सर्टिफिकेट हो गया आपका, ये सारा आपका बर्थ का, बर्थ डेट का प्रूफ है, ठीक है। आधार कार्ड कैसे आया था? आधार कार्ड एक्ट 2016 से, ठीक है। उसके अंतर्गत UIDAI बना। कौन से मिनिस्ट्री के अंदर में आता है? मीठी इंडस्ट्री के अंदर में आता है। तो आधार कार्ड एक्ट का जो दो हज़ार सोलह का है उसमें कहा गया है कि ये जो है ये आपका ये प्रूफ नहीं देता कि ये आपका सिटीजनशिप प्रूफ है, ठीक है। ये आपका सिर्फ आइडेंटिटी बताता है और इसको आप टेम्पररीली डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं या फिर कुछ एडिटिंग भी कर सकते हैं। तो ये था पूरा मामला जो हमने किया अभी डिस्कस। चलो, काफ़ी फैक्चुअल है। ब्यूरो ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी ने कहा है कि कि कौन सा जो शहर है वहाँ पे सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशन है। सी स्टेशन पूछ रहा है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल नहीं, स्टेशन कि कहाँ पे सबसे ज़्यादा स्टेशन, मतलब हमारे बिहार में तो मुझे नहीं दिखता अभी तक तो नहीं दिखा है, बट इस जगह पे सबसे ज़्यादा स्टेशन है, सही है ना। ये सब चीज़ें अच्छा लगता है पढ़ने में। ऊर्जा दक्षता ब्यूरो के अनुसार ईवी चार्जिंग स्टेशन के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष पर है, आप बताइए। तब तक हम थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। मध्य प्रदेश को लेके हमने क्या पढ़ा था? कान्हा टाइगर रिजर्व, वहाँ पे रिलोकेट, वहाँ से रिलोकेट किया गया है। मुकुंदपुर टाइगर सफारी का क्या टाइगर, एक मेल टाइगर को हमने रिलोकेट करवाया था। इतना कहानी नहीं जानना, हमें जानना है कि कान्हा टाइगर रिजर्व कहाँ है, मध्य प्रदेश में है। चलो ठीक है। झारखंड को लेके बहुत कुछ पढ़ लिया। सबसे पहले तो हम यहाँ पे रेस्टोरेंट खोल रहे हैं वल्चर्स के लिए, उनको बुलाएंगे और उनको ऑर्गेनिक खाना खिलाएंगे। क्यों? क्योंकि उनकी जनसंख्या कम हो रही है, उन्हें हम जो मतलब जो लाइफ स्टॉक है जो ऑलरेडी बहुत सारा एंटीबायोटिक्स खा चुके हैं, उस तरह का लाइफ स्टॉक नहीं उन्हें फीड करने देंगे, ऑर्गेनिक खाना देंगे ताकि उनका पॉपुलेशन फिर से इंक्रीज हो सके। तो कहाँ खुल रहा है वल्चर रेस्टोरेंट? झारखंड में खुल रहा है। झारखंड को लेके हमने कुछ और भी पढ़ा था, बहुत इंपॉर्टेंट फ्लोर टेस्ट पढ़ा था। अगर फ्लोर टेस्ट हो रहा है, अगर किसी स्टेट में इलेक्शन हो रहा है, तो आप मान के चलिए कि उस स्टेट से रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चंस पूछ दिए जाएंगे। नंबर ऑफ असेंबली सीट कितने हैं झारखंड में? 81, लोकसभा 14, राज्यसभा 6। चलो ठीक है, झारखंड गया। गोवा में हमने क्या पढ़ा था? एनर्जी से रिलेटेड, यार यहाँ पे इंडिया एनर्जी वीक हुआ था, ठीक है। तो हो सकता है कि यहाँ पे सबसे ज़्यादा ईवी चार्जिंग स्टेशन हो, नहीं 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 है, <laughs> कर्नाटक में है। गोवा में सिर्फ इंडिया एनर्जी वीक हुआ था और ओएनजीसी का sea survive sea survival training centre खुला था। तो कर्नाटक में सबसे ज़्यादा ईवी चार्जिंग स्टेशन है, कहाँ है? कर्नाटक में है। चलो, तो ये ना पेपर में आई थी एकदम कोनों में, एकदम कोना में, एकदम छोटा सा एकदम साइड में लेफ्ट में आया हुआ था कि कर्नाटक जो है ईवी चार्जिंग स्टेशन में नंबर वन पे है, चार्जिंग स्टेशन में। बट जब हम बात करते हैं नंबर ऑफ ईवीज की तो यूपी वाले नंबर वन पे है, सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स यूपी में है, उसके बाद महाराष्ट्र और कर्नाटका, यूपी, महाराष्ट्र और कर्नाटका। जब तक एग्जाम आएगा ना तब तक बहुत सारा डाटा आने वाला है, बहुत सारा फैक्ट आने वाला है, सब मगअप करना पड़ेगा। एक ही बार में करोगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, इसीलिए बीस पच्चीस मिनट की क्लास आती है, रोज़ रोज़ देख लो, याद करवा दूंगी, इसका फुल गारंटी है, पक्का एग्जाम तक याद हो जाएगा और बहुत ईजिली हो जाएगा। मतलब ये सारे क्वेश्चन, इस तरह के जो फैक्ट्स वाले क्वेश्चन है ना, वो तो मतलब लो हैंगिंग फ्रूट्स जो कहते हैं ना, वो भी नहीं होंगे, वो तो हाथ में प्रसाद दिए हुए वाले फ्रूट्स हो जाएंगे हमारे लिए। तो कर्नाटका सबसे ज़्यादा चार्जिंग स्टेशन, स्टेशन के मामले में, ठीक है। चलो ट्वेल्थ एडिशन ऑफ मिलान हो रहा है, काफ़ी ईजी है, इंडियन नेवी करवाती है, कहाँ हो रहा है अब बताइए। मिलान अभ्यास का बारहवां संस्करण आयोजित किया जाएगा, कहाँ किया जाएगा अब बताइए। हैदराबाद को लेकर क्या पढ़ा था हमने, कुछ म्यूजियम बना था, डिजिटल म्यूजियम एपिग्राफी वाला। लास्ट ईयर के बजट में कही गई थी बात कि हम जितने भी हमारे इंस्क्रिप्शन है उसको डिजिटलाइज करेंगे ताकि वो प्रिजर्व करके रखी जा सके। कहाँ पे खुल रहा है? सलारजंग म्यूजियम कहाँ है? हैदराबाद में है। चलो हैदराबाद तो नहीं होगा फिर तो <laughs> क्या होगा? डिब्रूगढ़ में क्या पढ़ा था हमने? डिब्रूगढ़ कहाँ है? असम में है। क्या हो रहा है यहाँ पे? हॉस्पिटल खोले जा रहे हैं, नॉर्थ ईस्ट का पहला ऐसा हॉस्पिटल जहाँ पे हम योगा और नेचुरोपैथी से पेशेंट को क्योर करेंगे। कहाँ? डिब्रूगढ़, असम में। चलो ठीक है। कोचिन में हम मसाला बना रहे थे, याद है कोटेक्स का कॉन्फ्रेंस हुआ था, कहाँ हो रहा था? कोचिन, केरला में। तो विशाखापट्टनम में ट्वेल्थ एडिशन ऑफ मिलान हो रहा है, ठीक है। इसमें बहुत सारे कंट्रीज आ रहे हैं पार्टिसिपेट करने के लिए। तो यूएस का जो शिप वगैरह है, वेसल्स वगैरह है, वो भी आ रहा था, ठीक है। मिसाइल डिस्ट्रॉयर वगैरह सारे आ रहे थे। तो एक बहुत प्यारा सा फोटो दिख रहा था, पेपर में आया हुआ, ठीक है। तो थीम क्या है? Forging naval alliance for secure maritime future, ये आपका थीम था। कहाँ हो रहा था? विशाखापट्टनम में होगा, अभी हुआ नहीं है, ठीक है। चलो, इंडिया ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है open source digital public infrastructure के लिए। बहुत बड़ा नाम है ना, कुछ नहीं है, बस छोटा सा चीज़ है। हम ना ऐसा इंडिया स्टैक करके एक एआईपी है, एप्लीकेशन है, ठीक है। वहाँ पे एक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है जहाँ पे कोई भी गवर्नमेंट पॉलिसी मेकर, बिजनेसमैन जाएंगे और जो भी उनको जानकारी चाहिए बिजनेस से रिलेटेड, ट्रेड से रिलेटेड, सारी जानकारी ले लेंगे, बस यही है। तो शेयर करेगा इंडिया, किसके साथ करेगा, ये आपका क्वेश्चन है, आप आंसर बताइए।
बताइए किसके साथ कर सकता है? जापान के साथ कर सकता है? जापान यार मतलब टेक्नोलॉजिकली बहुत ही ज़्यादा अच्छी कंट्री है, हमसे तो आगे है, एनिमी वगैरह तो देखते ही होंगे आप, तो हो सकता है जापान। नहीं, लेकिन जापान में हमने क्या क्या पढ़ा है अभी तक? एच थ्री रॉकेट पढ़ा है, और क्या पढ़ा था? रिसेशन में जा रहा था, हर एक चीज़ देखा था, क्यों गया, कैसे गया, क्या होता है रिसेशन। चलो ठीक है, जापान तो नहीं होगा। वाशिंगटन डीसी, पैसा इकट्ठा करने का पहला फंड ऑर्गेनाइज हुआ था, मीटिंग हुआ था, ग्लोबल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क फंड, कहाँ? वाशिंगटन डीसी में। क्यों पैसा जमा कर रहे हैं हम? कनमिंग मॉन्ट्रियल बायोडाइवर्सिटी फ्रेमवर्क को पूरा करने के लिए। भाई साहब इतना बड़ा नाम बहुत ईजी है। <laughs> जो कनमिंग मॉन्ट्रियल फ्रेमवर्क है ना, उसमें कहा गया है, उसके तहत कहा गया है कि हम ना अपना जो प्लानट है जो बहुत ज़्यादा तेज़ी से अफेक्ट हो रहा है पोल्यूशन के चलते, इम्पैक्ट बहुत एडवर्स इफेक्ट दिख रहा है, बट हम कोशिश करेंगे, कोशिश क्या करेंगे, करना है थर्टी परसेंट तक हम अपने अर्थ को प्रिजर्व करके रखेंगे, इकोसिस्टम के फर्दर डिग्रेडेशन से रोकेंगे बाय ट्वेंटी थर्टी। तो भाई साहब इतना बड़ा काम करने के लिए पैसे तो चाहिए होंगे, तो उसी पैसे को चाहने के लिए पहला मीटिंग हुआ था कहाँ? वाशिंगटन डीसी यूसी में, यूसी यूएस में, सॉरी वाशिंगटन यूएस में। चलो ठीक है, सऊदी अरब में क्या हुआ है? ये बी होगा यहाँ पे। चलो सऊदी अरब में क्या हुआ था? ट्रेन खोल रही थी, luxury train, desert, king of desert night, क्या था? ड्रीम ऑफ डिजर्ट नाइट, कहाँ था? सऊदी अरब में। तो ये कहाँ हो रहा है? कोलंबिया में हो रहा है। क्या हो रहा है? कोलंबिया ने हमने यूएई साइन किया है, एमओ सॉरी कोलंबिया के साथ हमने एमओयू साइन किया है, किस लिए? Open source digital public infrastructure के लिए। ठीक है, चलो कोलंबिया बहुत ही स्ट्रैटेजिक लोकेशन पे है, हमारे लिए बहुत एग्जाम, अगर इसका ज्योग्राफिकल लोकेशन देखो तो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। सबसे पहले तो रिंग ऑफ फायर का नाम सुना है, कोलंबिया आता है। ठीक है, एंडीज माउंटेन का नाम सुना है, साउथ अमेरिका की जो माउंटेन है, ट्वेंटी फर्स्ट ट्वेंटी फाइव परसेंट जो है ना एंडीज माउंटेन कोलंबिया में आता है। और क्या इंपॉर्टेंट है कोलंबिया में? सी आप देख रहे हो एकमात्र ऐसा साउथ अमेरिकन कंट्री है जो अटलांटिक ओशन को भी टच कर रही है और पैसिफिक को भी टच कर रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम ध्यान देना है, एकदम नहीं ऐसे हल्के में लेना है। ठीक है, उसके बाद फिर क्या हो रहा है यहाँ पे? पनामा कैनाल देख रहे हो, पनामा कैनाल के बारे में डिस्कशन कर रखा है, क्या किया है? क्लाइमेट चेंज इज रियल, सूख रहा है, लास्ट वेसल कंटेनर शिप यहाँ से नहीं क्रॉस कर पा रही है, नहीं क्रॉस कर पाएगी तो क्या होगा? जो हम एक्सपोर्ट की बातें कर रहे हैं, इतने सारे ट्रेड एग्रीमेंट साइन कर रहे हैं, इतना सारा जो नेटवर्क बना रहे हैं, क्या फ़ायदा हुआ जब हम जो सबसे लार्जेस्ट इकोनॉमी है वर्ल्ड की उस तक अपना सामान ही नहीं पहुंचा पाए? कौन? नॉर्थ अमेरिका, यहीं से जाता है। अब ये सूख जाएगा, बड़ा बड़ा वेसल ही नहीं जा पाएगा, तो फिर कहाँ से जाएंगे? नीचे से जाएंगे ऐसे। अब जितना बड़ा रास्ता उतना ज़्यादा ट्रांसपोर्टिंग कॉस्ट, उतना ज़्यादा एक्सपोर्ट का प्राइस, तो फिर क्यों खरीदेंगे लोग हमारे सामान? नहीं खरीदेंगे, बिल्कुल नहीं खरीदेंगे। तो पनामा कैनाल के बारे में डिस्कशन कर रखा है, कोलंबिया कर लिया है ना। चलो, तो इंडिया और यू कोलंबिया ने एमओयू साइन किया है डिजिटल इंफॉर्मेशन का शेयर करने के लिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफी फैक्चुअल है, मधु बाबू पेंशन योजना। मधु बाबू पेंशन योजना किस स्टेट की है? वनडे exam में बहुत पूछते हैं इस तरह के क्वेश्चंस, स्टेट पीसीएस वगैरह में भी पूछ लिए जाते हैं। मधु बाबू पेंशन योजना ये बहुत पुरानी योजना है, ऐसा नहीं कि अभी नई नई आई है। पैसे बढ़ गए हैं इसमें, मतलब पेंशन मिल रहा था वल्नरेबल सेक्शंस को, जो हमारे बूढ़े माँ बाप हैं उनको, जो विडोज़ हैं जिनके हस्बैंड्स कोविड के टाइम में चले गए थे, जो ट्रांसजेंडर है उनको भी इसमें कवर किया गया है, जो ऐसे लोग हैं जो एड्स से ग्रसित हैं उनको भी इसमें पेंशन मिलेगा। तो ये पुरानी योजना है इस स्टेट की, थोड़ा सा पैसा इसमें बढ़ा है तो न्यूज़ में है, तो बताइए मधु बाबू पेंशन योजना कौन से स्टेट की है? कर्नाटक की। कर्नाटक में हमने पढ़ा था युवा निधि स्कीम, तीन हजार रुपए देंगे uneducated sorry educated unemployed youth को। कहाँ? कर्नाटक में। चलो ठीक है। स्वयं योजना ओडिशा में हमने पढ़ा था, अठारह से पैंतीस के नौजवानों को हम पैसे देंगे, इंटरेस्ट फ्री लोन देने की बात कही थी, एक लाख रुपए तक देंगे। कहाँ देंगे? उड़ीसा में। महाराष्ट्र में कौन सी योजना थी? वयोश्री योजना, जो हमारे मुंह बूढ़े माँ बाप हैं जो फिजिकली या फिर मेंटली डिसेबल्ड है उनको हम पैसे देंगे। कहाँ देंगे? महाराष्ट्र में देंगे। किस योजना के अंतर्गत? वयोश्री योजना। तेलंगाना, तेलंगाना में तो ऐसी कोई योजना नहीं पड़ी थी हमने, पर हाँ हमने ये ज़रूर पढ़ा था कि एक तो तेलंगाना में साउथ इंडिया की पहली भारतीय नाटक एकेडमी बन रही है, दक्षिण भारत, दक्षिण भारतीय नाटक एकेडमी। उसके अलावा हमने पढ़ा था एक कंवल टाइगर रिजर्व, ठीक है। और अभी पढ़ लिया क्या, क्या पढ़ा अभी जस्ट पढ़ा था हमने, अरे यार डिजिटल म्यूजियम के बारे में। तो सारे तो ऑप्शन चले गए, तो फिर कौन सा होगा? मैं हमेशा कहती हूँ एलिमिनेशन हमेशा काम नहीं करता, कुछ कुछ पढ़ना पड़ता है। एग्जाम में अगर सौ क्वेश्चन आ रहे हैं ना, तो सौ में से आप मान के चलो कि आपको थर्टी टू फोर्टी क्वेश्चन एकदम आने चाहिए, उसके बाद एलिमिनेशन काम करता है। आप पूरा क्वेश्चन एलिमिनेशन पे कर रहे हो तो फिर तो नेगेटिव मार्किंग है भाई साहब, देख लो। तो मधु बाबू पेंशन योजना उड़ीसा की है। मैंने आपको जो भी बताया था कि किसको किसको मिलता है वो सब यहाँ पे लिखा हुआ है, उतना याद नहीं रखना है आपको, बट इसीलिए मैं बोलती हूँ क्योंकि एग्जाम तक आते आते ना बहुत सारा स्कीम हो जाएगा, एक बार मकअप नहीं कर पाओगे, ऐसे रिवाइज करते करते कम प्रेशर पड़ेगा, और भी बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं तो हो जाएगा, है ना। चलो, वीर लचित बरफुकन, नाम सुना है आपका इनका? बहुत बड़े योद्धा थे। औरंगजेब के अंडर में जो मुगल थे यहाँ पे हमेशा आक्रमण करते थे, उनको पछाड़ दिया था, भगा दिया था। उसके बाद फिर हिम्मत नहीं हुई मुगल्स की यहाँ आने की। कहाँ आने की बता दूंगी तो फिर आप कर पकड़ लोगे आंसर, है ना।
सराई घाट का युद्ध सुना है, बैटल ऑफ सराई घाट, उसी में थे ये, रिप्रेजेंट कर रहे थे किसको? अहोम किंगडम को, उसके लीडर थे उनके आर्मी के। अब तो आप पकड़ हो गया हैम डायनेस्टी से। जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ असम की। यहाँ पे इनकी 125 फीट ऊंची स्टैचू बन रही है, जिसको कहा गया है कि प्राइम मिनिस्टर, जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, उनको इनॉग्रेट करेंगे, ठीक है। तो पीएम मोदी किस राज्य के में वीर लाचित बरफुकन की 125 फीट ऊंची प्रतिमा का अनावरण करेंगे? असम में करेंगे, ठीक है। चलो जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं। गोवा को लेकर हमने क्या पढ़ा, जो जो पढ़ा हमने रिवीजन कर लिया। इंडिया एनर्जी वीक और ओएनजीसी सी सर्वाइवल मिशन। चलो ठीक है। राजस्थान को लेकर हमने क्या पढ़ा है, कल पढ़ा था Barsingh Sagar solar thermal plant, solar thermal power plant कहाँ था? राजस्थान में था, ठीक है। असम का पढ़ लिया। असम ने हमने और क्या क्या पढ़ा है? एक same to same cheating bill भी असम ने भी अडॉप्ट किया है, जो सेंटर ने किया था कि हमें जो भी अगर चोरी चपाटी कर रहा है, एग्जाम में गिरोह कर रहा है, उसको हम एक करोड़ रुपए फाइन देंगे और जेल भेजेंगे। सेम टू सेम असम ने भी किया है। चलो ठीक है। तो असम में जो बुरफुकन जी हैं, वीर लचित बुरफुकन, इनका स्टैचू का अनावरण करेंगे हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर, ऐसा कहा है असम के चीफ मिनिस्टर जी ने, ठीक है। तो ये है स्टैचू। चलो आईआईटी से रिलेटेड न्यूज, बहुत सारे आईआईटी पढ़ेंगे, मजा आएगा। चलो बताओ, sound technology based anti drone system किस आईआईटी ने डेवलप किया है? साउंड टेक्नोलॉजी के बेस में। और ये जो एंटी ड्रोन सिस्टम है ये ना मतलब आवाज़ पकड़ के, आवाज़ सुन के ही उस ड्रोन को उड़ा देगी। इनफैक्ट बर्ड्स वगैरह को भी बहुत आराम से डिटेक्ट कर लेती है। इतनी बढ़िया ड्रोन बनाई है। किसने बनाई है, किस आईआईटी ने बनाई है, बताइए बताइए। कल पढ़ा था, यूपी वालों ने आईआईटी रुड़की के साथ बनाया था। क्या बनाया था? डिजास्टर मैनेजमेंट को कैसे हम मैनेज कर सके उसके ऊपर इन्हांस करने के लिए क्या। चलो ठीक है। कानपुर में हमने क्या पढ़ा था? हाइपर वेलोसिटी टनल बनाया था। कानपुर वालों ने जिगर को ठंडा कर दिया, जिगर ठंडा बनाया था, टनल था हाइपर वेलोसिटी टनल, ठीक है। चलो ये भी पढ़ लिया। गुवाहाटी के बारे में हमने क्या पढ़ा था? आईआईटी गुवाहाटी वालों ने क्या बनाया था? स्वास्थ्य प्रोजेक्ट, जहाँ पे हम नैनो मटेरियल जो होते हैं उनके प्रोटोटाइप्स बनाएंगे जो हमारे हेल्थ फैसिलिटीज में काम आएगा। किसने बनाया था? तो बचा क्या? आईआईटी जम्मू। चलो तो आईआईटी जम्मू वालों ने ऐसा एंटी ड्रोन सिस्टम बनाया है जो साउंड टेक्नोलॉजी पे चलता है, फर्स्ट ऑफ इट्स काइंड, ठीक है। चार लाख का मिल रहा है। चलो सही है यार, फालतू में ये सब है। हम लोग को ना साइंटिफिक टेम्परामेंट को बढ़ावा देना चाहिए, सही बता रहे हैं।
महाभारत इंस्पायर्ड ज्योतिसार अनुभव केंद्र वर्चुअली रिमोट दबा के इनॉग्रेट किया है हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने। बताइए, बहुत ज़्यादा इनॉग्रेशन कर रहे हैं हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर जी। ये तो करते जा रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो रहा है, बट हमें पढ़ने के लिए बहुत बढ़ते जा रहा है। प्रधानमंत्री मोदी ने वस्तुतः महाभारत प्रेरित ज्योतिष अनुभव केंद्र का अनावरण किया है। कहाँ किया है बताइए? ये ज्योतिसर है, ये एक जगह का नाम है जो कुरुक्षेत्र में पड़ता है, और कुरुक्षेत्र कहाँ आता है? हरियाणा में आता है। तो ये एक म्यूजियम है जहाँ पे हम महाभारत इंस्पायर्ड थीम देखेंगे, थ्री डी स्टैचूज देखेंगे और हमें गीता का पाठ सीखने को मिलेगा। तो कहाँ बन रहा है ये? ये बन रहा है कुरुक्षेत्र में। महाभारत इंस्पायर्ड ज्योतिसार अनुभव केंद्र कहाँ है ये? हरियाणा में है। कौन इनॉग्रेट कर रहा है? हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं। तमिलनाडु को लेके क्या पढ़ा है? कोत्रवई स्कल्पचर पल्लवा डायनेस्टी की ये अनवील हुई है। कहाँ हमने ये खोजा है? तमिलनाडु में। चलो ठीक है, हरियाणा आंसर है। ओके, इसका आंसर हरियाणा है। तमिलनाडु का भी पड़ा कोत्रवई। ठीक है, न्यू दिल्ली में क्या हो रहा है? एक फेस्टिवल बनाया था मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, क्या बनाया था? उल्लास फेस्टिवल। चलो ठीक है, केरला, केरला में हमने पढ़ा था एक अमृत प्रोग्राम, पढ़ा था अमृत प्रोग्राम, जहां पे हम एंटीबायोटिक का रोग, मतलब एंटीबायोटिक का यूसेज को कम करेंगे। कैसे कम करेंगे? दवा की दुकान में जाएंगे और रेड मारेंगे कि अगर आप बिना प्रिस्क्रिप्शन के एंटीबायोटिक दे रहे हो तो आप तो गए। कहाँ पे? केरला में। कौन सा प्रोग्राम? अमृत प्रोग्राम। तो हरियाणा में महाभारत इंस्पायर्ड ज्योतिसार अनुभव केंद्र बन रहा है। और हरियाणा में कुछ और था, बताओ जल्दी जल्दी। हरियाणा में कुछ और भी पढ़ा था हमने, दिन बंधु छोटे लाल थर्मल पावर प्लांट, कहाँ? हरियाणा। चलो ठीक है, तो मैंने बताया ना थ्री डी वगैरह में देखो सारे रहेंगे, ठीक है, लेजर शोज चलेगा वहां पे, सब कुछ मजा आएगा, घूमने जाएंगे। निकालो एग्जाम, साथ में चलेंगे अपन। चलो ठीक है। जड़ियांस जो हाल ही में न्यूज में देखा गया था वो क्या चीज है बताइए? हर एक चीज पर रखा है, आराम से जो क्लास देख रहे हैं वो बहुत आराम से एलिमिनेट कर देंगे, जो नए हैं कोई बात नहीं। आज अगर आपने आज का सेशन देखा होगा ना तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ ये क्लास आज मुझे लगता है कि आज बीसवां दिन है, मैक्सिमम रिवाइज कर लिया होगा। कहने को दस क्वेश्चन होते हैं पर वो दस रहते नहीं है, ठीक है। ऐसे अचानक से आओगे ना, तीन चार दिन टाइम दो, आराम से हो जाएगा। अभी पहला अगर सेशन देख रहा है ना तो बहुत ज़्यादा दिमाग खराब होने वाला है ना कि यार इतना सारा नहीं पढ़ना है, नहीं, तीन चार दिन टाइम दो, बीस पच्चीस मिनट लगता है, बहुत आराम से क्लियर होगा। बताओ क्या है? मिलीपीड को लेके हमने कल पढ़ा था कुछ, याद है? दो सौ पैर थे, तंजानिया के फॉरेस्ट में देखा गया था।
यार नाम भी ऐसा था ना, रट के आई फिर भी भूल रही हूँ, क्या नाम था? हाँ, ए लेप्टोटाइलस। कहाँ पे मिला था? तंजानिया के फॉरेस्ट में। 200 पैर थे उसमें। किसने खोजा है? ऑस्ट्रेलिया की टीम थी साइंटिस्ट की, उन लोगों ने खोजा था मिलीपीड, ठीक है, 200 पैर वाले। चलो ठीक है। उड़ता हुआ डायनासोर कहाँ हमने इसकी फॉसिल देखी है? स्कॉटलैंड में। क्या नाम था? सियोपैट्रा इवांसी। चलो ठीक है, ये भी हो गया। नीमाटोड, नीमाटोड के बारे में पढ़ा था, स्टेरिनीमा एडम्सी। क्या था नीमाटोड में खास? पैरासिटिक वार्म है, नॉर्मल है? नहीं नहीं, वो जो नीमाटोड हमने खोला खोजा है, अभी पाई गई है, उसकी ये खासियत है कि जो क्रॉप्स में कीड़े मकोड़े लगते हैं ना, उसके अंदर घुस के बैक्टीरिया रिलीज कर देती है और वो कीड़े मकोड़े मार देती है। तो हमें क्या फ़ायदा होगा? कैसे नहीं फ़ायदा होगा यार, मतलब पेस्टिसाइड्स जो हम इतना भर भर के यूज़ कर रहे हैं वो कब यूज़ करेंगे? तो नीमाटोड तो क्या बचा? ड्रग। तो ये जो है जार्डियांस, ये एक तरह का ड्रग है, ये काम आता है किसमें? क्रोनिक किडनी डिजीज़ में। नाम सुना है सीकेडी का? बिल्कुल सुना होगा। जो बीमारी पहले बिल्कुल कम सुनने को मिलती थी, अब नॉर्मल होते जा रही है, कॉमन हेल्थ डिजीज़ की कैटेगरी में आ रहा है। जो ऐसे लोग जो हाइपरटेंशन से ग्रसित है, जिनको डायबिटीज़ है, वो ज़्यादा प्रोन है सीकेडी के। सीकेडी में क्या होता है, जो किडनी है हमारा फिल्ट्रेशन का काम करती है, वो ठीक से फिल्टर नहीं कर पाती। अगर बॉडी ठीक से फिल्टर नहीं करेगी हमारे ब्लड को तो बहुत सारी बीमारी होने का, किडनी फेलियर का चांसेस बढ़ जाता है ना। तो इन सब चीज़ को बचाने के लिए जार्डियंस एक ड्रग है, इसका अप्रूवल अभी हमें मिला है, ठीक है। तो ये था, किसने अप्रूव किया है? Central drug standard control organisation ने अप्रूव किया है जार्डियंस को, जो किडनी फेलियर या फिर क्रोनिक किडनी पेशेंट उनको ठीक करेगा। तो ये था आज का सेशन, होप आपको समझ में आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो do let me know in the comment section. तब तक के लिए पढ़ते रहिए, ख्याल रखिए अपना और अपने मम्मी पापा का और जो भी आपके चाहने वाले हैं उनका। चलो।